आज मैं आपको एक चोट इसी स्चोड़ी चुनाऊंगी जिसमें मैंने अपनी बनाई पेंडिंग्स का यूज किया है अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जो करें और सुस्क्राइब भी करें ये कहानी है एक प्यारी सी लड़की की जिसका नाम था वैश्नवी उस समय बड़ी ही खुशाली थी और सब लोग मिल जूलकर खुशी से रहते थे वैश्नवी को म्यूजिक और डान्स बहुत पसंद था वैश्नवी को सार्ज देखना पेंटिंग करना भी बहुत पसंद था एक बार जब वैश्नवी पेंटिंग कर रही थी अचानक चारो और अंधेरा चाने लगा सब तरफ गोर अंधेरा चा गया सबी जानवर बहुत परशान होने लगे एड़ियों के रोने की आवाज गूंजने लगी एक काले साए ने सबको परिशान कर दिया यह सब देखकर वैश्नवी बहुत दुखी हो गई फिर वैश्नवी ने भगवान से प्रात्ना की और भगवान ने वैश्नवी की प्रात्ना सुन ली और भगवान ने अपना एक दूद बेजा उस दूद ने अपनी शक्तियों से काले साए को खतम कर दिया चारों और फिर से रोश्नी फैलने लगी तभी जानवर खुशी से खेलने डौडने लगे पेड़ों पर पंची चह चहाने लगे वैश्नवी भी जूम जूम कर नाचने लगी भगवार ने प्रसन्न होकर वैश्नवी को एक संदजी परी बना दिया चारों और फिर से सुख और शांती हो गई तो इस स्टोरी से हमें क्या शिक्षा मलती है कि हमें कभी भी उम्मीर नी छोड़नी चाहिए और हमेशा भगवान पर विश्वास रखना चाहिए और हमेशा रखना चाहिए